Hey guys, very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, आज है मंडे और यहाँ पर बन रहा था ब्रेकफास्ट। मतलब इनके लिए ब्रेकफास्ट बन रहा था क्योंकि इनको ना रोटी का चूड़ा जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है और रोटियाँ कल रात की बच गई थी, इसी वजह से मैं आज सुबह इनके लिए रोटी का चूड़ा बना रही थी। वैसे पोहा उपमा वगैरह ऐसे कुछ बनता है, बट कल रात को ना बहुत ज़्यादा रोटियां बच गई थी। तो ऐसे रोटियां मेरे घर पे बचती नहीं है, बट मैंने सोचा अगर बची गई है तो मैं उसका रोटी का चूड़ा बना लेती हूँ, दूसरा ब्रेकफास्ट बनाती नहीं हूँ। तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाला है, उसमें डाली है मूँगफली, क्योंकि इसमें मूँगफली अगर डलती है ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मतलब मूँगफली साथ में जैसे पोहा वगैरह में मूँगफली डलती है तो अच्छा लगता है ना, वैसे ही इसमें भी मूँगफली अच्छी लगती है। तो मैंने मूँगफली डाली है, उसके बाद उसे मूँगफली को भून लिया है। मूँगफली भून जाने के बाद मैंने उसमें जीरा और राई डाल दिया था। तो जीरा राई डाल देने के बाद मैंने उसमें प्याज डाल दिया है और प्याज अभी हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने जो रोटियाँ है वो मिक्सी में पीस ली है, मतलब बारीक अच्छे से पीस ली है। और उसमें मैं थोड़ा सा पानी लगा के इसे रख दूँगी, मतलब थोड़ा सा नरम हो जाए वो, तो इसी वजह से। और उसके बाद यहाँ पर प्याज मेरा मतलब भून जाने के बाद उसमें मैं ऐड करूँगी नमक, मिर्च और क्या बोलते तो सारी चीज़ें, मतलब मसाला, मिर्च पाउडर, हल्दी और धनिया पाउडर, इस तरह से सारा मिक्स कर दूँगी। और थोड़ा सा नमक भी ऐड करूँगी। और हाँ, नमक ऐड करने से पहले ना थोड़ा सा ध्यान देना है आपको, नमक रोटियों में भी रहता है, थोड़ा सा कम ऐड करना है नमक, नहीं तो आप ज़्यादा ऐड कर दोगे नमक तो ना रोटी में नमक रहता है। हम लोग रोटियां बनाने के टाइम आटे में नमक डाल के गूँथते हैं, तो इसी वजह से इसमें थोड़ा सा ध्यान से ही नमक आपको ऐड करना है। और उसके बाद आपको थोड़ा सा उसमें ऐड करना है, मतलब टेस्ट के लिए चीनी ऐड करनी है। और बस उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आपने थोड़ा सा पानी अगर आपको कम लग रहा हो तो ऊपर से पानी आप ऐड कर सकते हो, बट हमने पानी ना पहले ही लगा के रखा था तो थोड़ा सा वो अच्छे से बन गया था, मतलब थोड़ा सा सॉफ्ट हो गई थी रोटियाँ। वो जो चूरा मतलब चूरा बनाया था हमने वो सॉफ्ट हो गया था, तो इसी वजह से हमें यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो आप थोड़ा सा ऊपर से पानी भी मतलब छिड़क सकते हो। तो यहाँ पर मैंने पूरा मिक्स कर लिया है और इसके बाद आपको ढक के रख देना, लो फ्लेम पे आपको इसको ढक के रख देना है और अच्छे से स्टीम आने देना है, मतलब स्टीम ही इसमें मस्ट है, तो स्टीम आने देना है अच्छे से। और उसके बाद आपका जो चूड़ा है, मतलब आपका जो रोटी का चूड़ा है वो रेडी हो जाएगा खाने के लिए। और आपको इस पे धनिया पत्ता वगैरह ऐड कर सकते हो आप गार्निशिंग के लिए, और बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, मतलब बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये, मतलब पोहा जैसा ही टेस्ट इसका आता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी, मतलब क्या बोलते हैं, हेवी ब्रेकफास्ट होता है।
गाइस मैं जा रही हूँ जिम और हाँ, शाम हो गई है। एक्चुअली आज सुबह से कोई व्लॉग कंटिन्यू नहीं कर पाई मैं। सुबह मैंने ब्रेकफास्ट बनाया था बस, उसके बाद मैं व्लॉग कंटिन्यू नहीं कर पाई क्योंकि ना मतलब मूड ही नहीं था, बॉडी पेन बहुत ज़्यादा कर रही थी। मैंने आपको बताया था ना, इतने दिनों के बाद मैं अभी जिम जा रही हूँ तो बॉडी पेन करेगी ही, तो उसकी वजह से ना बॉडी इतनी ज़्यादा पेन कर रही थी, तो मैंने मतलब मेरा मूड ही नहीं था कि मैं व्लॉग वगैरह करूँ कुछ। ये आ गए थे ड्यूटी से, उसके बाद हम लोगों ने खाना वगैरह खाया और हम लोग सो गए। मतलब अभी और थोड़ा सा रेस्ट मिला है पैरों को। मैंने उस दिन बोला था आपको, पहले दिन ही मैंने लेग्स किए, तो लेग्स नहीं करने चाहिए थे, और फिर दूसरे दिन मैंने कार्डियो किया। बट ना थोड़ा सा होता है कि अभी मैं कंटिन्यू नहीं करूँगी। आज भी मेरा मन नहीं था बिल्कुल जाने का, क्योंकि इतने ज़्यादा पेन कर रहे पैर कि आपको क्या बताऊँ। मतलब जो जिम जाते हैं और जिम मतलब बीच में थोड़ा सा गैप हो जाता है, उसके बाद जाता है, उनको पता होगा कि हालत क्या होती है। बिल्कुल हालत टाइट हो गई है मेरी, बट जाना पड़ेगा आज। मतलब कुछ ये नहीं है, उस सोल्यूशन है ही नहीं, क्योंकि आज नहीं जाऊंगी और दूसरे दिन अगर मतलब कल रेस्ट करूंगी और दूसरे दिन जाऊंगी तो कोई फ़ायदा नहीं है, मतलब वैसे कि वैसे ही रहने वाला है। तो अगर मैं कंटिन्यू करूंगी तो मेरा पेन जो है वो उसमें रिलीफ मिलेगा, मतलब 5-6 दिन तो ऐसा ही रहेगा पेन, बट उसके बाद वो मसल पेन करना बंद हो जाएगी, मतलब उनको आदत हो जाएगी इसकी, तो इस वजह से वो पेन होना बंद हो जाएंगे। और इस वजह से मैं सोच रही हूँ कि अभी जाऊँ जिम, और कुछ भी व्लॉग नहीं किया, कुछ भी काम, मतलब काम तो किए बट व्लॉगिंग करने का मतलब मूड जो होता है ना कि आप लोगों से बात करूँ, मतलब फ्रेश मूड में, या वो नहीं हो पा रहा था आज, तो वैसे ही हुआ। इसी वजह से मैंने कुछ व्लॉगिंग वगैरह कंटिन्यू नहीं की। और सो के उठी हूँ, थोड़ा सा मतलब हल्की हल्की सी क्लीनिंग की जो होती है शाम की दिया लगाने से पहले वाली, और हाँ तो वो की, और उसके बाद अभी दिया बत्ती की है। मैं जा रही हूँ जिम, जाके आ जाती हूँ, उधर से आने के बाद मिलती हूँ आप लोगों से। नहीं तो यहाँ पर आप लोगों से बातें करने में लग जाती हूँ ना, तो फिर वहाँ पर जाने के लिए लेट होगा और उधर से आने में भी लेट होगा। तो चलिए फिर पहले चली जाती हूँ।
चलिए मैं जाती हूँ। और यहाँ पर ले लिए मैंने बॉटल। आजकल ना मैं बैग वगैरह नहीं लेके जा रही हूँ, मेरे बैग ख़राब हो गई है। और क्या हुआ कि शू भी जो है वो वहाँ पर पहनना पड़ता है, बट मैं यहाँ से पहन के जा रही हूँ क्योंकि मैं बैग नहीं लेके जा रही हूँ, वहाँ पर ही रखना पड़ता है लॉकर में, या आप घर पे भी लेके आते हो तो आपको बैग में रखना पड़ता है। मैं बैग ही नहीं लेके जा रही हूँ, तो सिर्फ ये एक बॉटल लेके जा रही हूँ मैं बस। अभी भी ब्लैक कॉफ़ी ली है मैंने, तो चलिए मैं जाके आ जाती हूँ जल्दी से।
सो गाइज़ यहाँ पर आ गई थी मैं जिम से, और यहाँ पर ना बच्चे थोड़ा सा मतलब गाने वगैरह देख लेते हैं मोबाइल में। उसके पापा के मोबाइल में गाने देख रहे थे, मतलब सॉन्ग देख रहे थे, और अधिक डांस कर रहा था उस पर। कि आपको उस दिन मैंने बताया था कि मैं अपने घर पे टाटा स्काई का रिचार्ज नहीं करती हूँ, मतलब बहुत बच्चों की पढ़ाई की वजह से नहीं करती हूँ, तो इसी वजह से बच्चे कभी कभी मोबाइल में देख लेते हैं सॉन्ग्स वगैरह।
घर पे आते ही एक काम करना पड़ा, कपड़े वॉश करने के रह गए थे आज। आज सारे काम रह गए थे, मतलब आपको क्या बताऊँ, आज की तो हालत ही ख़राब थी मेरी। तो अभी माही के मतलब यूनिफॉर्म वगैरह थे कुछ, तो वो धो दिए हैं यहाँ पे, और अभी सुखाने के लिए डालने हैं वो। अभी कितना टाइम हो गया, इतना लेट मैंने पहली बार मतलब कपड़े धोए हैं आज, मतलब क्या करूँ, हिम्मत ही नहीं हो रही थी मेरी। कोई बात नहीं, चलो कपड़े सुखाने के लिए डालते हैं। अभी बाहर तो डालना सही नहीं रहेगा, ऊपर ही डाल देती हूँ। ओह, और आज भी मैंने लेग्स ही किए, लगभग एक दिन छोड़ के मैं लेग्स ही कर रही हूँ, पता नहीं आज भी क्या हालत होने वाली है मेरी, सीढ़ियाँ भी चढ़ी नहीं जा रही है मुझसे। फैन ऑन कर दिया है, अब सूख जाएंगे कपड़े रात भर में। ओ यार समझ में नहीं आ रहा है मुझे अभी, मेरा पेन इतना कर रहा है, मतलब पैर इतने ज़्यादा पेन कर रहा है मेरे, नहीं आ रहा। चलिए नीचे चलते हैं। गाइस खाने के लिए कुछ बनाना पड़ेगा। मैंने आज सिर्फ खिचड़ी बनाई है अभी, क्योंकि एनर्जी बिल्कुल नहीं बची है मुझ में, तो इसी वजह से मतलब खाना बनाने की एनर्जी बिल्कुल नहीं बची है, तो इसीलिए खिचड़ी बनाई है। तो अद्विक को खिचड़ी खानी नहीं है, तो इसलिए अद्विक बोल रहा है कि मुझे नूडल्स बना के दो। तो अभी नूडल्स तो नहीं बनाऊंगी क्योंकि मेरे लिए कुछ बनाना पड़ेगा अलग, इसी वजह से नूडल्स उसको बोला, थोड़ा सा बहलाया उसे, उसको बोला कि हम लोग ओट्स खाएंगे, तो वो मेरे साथ ओट्स खाने वाला है अब, तो इसीलिए मैं ओट्स बनाने वाली हूँ। अपने लिए ओट्स बनाने थे, तो मतलब अपने लिए सोच रही थी मैं क्या बनाऊँ, खिचड़ी तो मुझे खानी नहीं थी क्योंकि रात को अभी चावल खाना बंद करती हूँ मैं।
खिचड़ी खानी नहीं थी, तो इसीलिए मुझे अभी ओट्स बनाने हैं। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ, ओट्स बनाती हूँ। और अद्विक का भी मतलब अद्विक की भी डिमांड पूरी हो जाएगी, अद्विक को भी ओट्स पसंद है ऐसे, मतलब मेरे साथ खा लेता है वो, तो उसको नूडल्स खाना है, बट मैंने उसको बोला कि ओट्स खाओ। तो चलिए फिर ओट्स की रेसिपी शेयर करती हूँ। और मैं ना मसाला ओट्स, रेडीमेड वाले मसाला ओट्स नहीं लेके आती हूँ, मैं सादे वाले ओट्स लेके आती हूँ, क्विकर वगैरह के किसी भी मतलब ब्रांड के, और सादे वाले ओट्स, मसाला ओट्स घर पे बनाती हूँ। और आप लोग भी पूछ रहे थे मुझसे कि Healthy recipe शेयर करो, तो चलिए फिर अभी Healthy recipe मेरे चैनल पे स्टार्ट हो गई है शेयर कर, तो इसी वजह से मैं अभी Healthy recipe ही आप लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करूँगी। मतलब जैसे कि healthy breakfast recipe, healthy dinner recipe, तो इस तरह की आपको Healthy recipe ही मिलेगी मेरे चैनल पे। मतलब ज़्यादातर वैसे कुछ बनाऊंगी इनके लिए तो वो रेसिपी शेयर कर दिया करूँगी, बट ज़्यादातर आपको Healthy recipe मिल जाएगी।
सो गाइस, मसाला ओट्स बनाने के लिए हमें सबसे पहले ऐड करना है कढ़ाई में ऑयल। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ कोकोनट ऑयल, बट आप अपना सादा ऑयल भी यूज़ कर सकते हो जो आप यूज़ करते हो कुकिंग के लिए। बट आपको क्वांटिटी बहुत कम लेनी है ऑयल की, बहुत ही ज़्यादा कम लेनी है। और जीरा राई का मतलब जीरा राई हो जाए उसमें इतनी क्वांटिटी लेनी है। और सूखे इसमें ही आपको प्याज वगैरह ये है प्याज, एंड मैंने उसमें ऐड किया है हरी मिर्च। टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको हरी मिर्च ऐड करनी है, वो आपको अच्छे से भून लेना है प्याज को। उसके बाद आपको हल्दी और धनिया पाउडर उसमें ऐड करना है, तो उसको भी अच्छे से मतलब चला लेना है। और उसके बाद आपको टोमेटो ऐड करना है। टोमेटो मैंने यहाँ पर 2 काट लिए थे क्योंकि मेरे यहाँ पे सब्जियाँ नहीं थी। बाकी आप फ्लावर वगैरह उसमें ऐड कर सकते हो, जो भी सब्जी आपके पास अवेलेबल है वो सब्जी आप उसमें ऐड कर सकते हो। मतलब जितनी आप सब्जियाँ उसमें ऐड करोगे उतना ही ज़्यादा हेल्दी बनेगा वो। तो मेरे घर पे ज़्यादा सब्जियाँ नहीं थी, मतलब टोमेटो एंड वो प्याज से ही मैं यहाँ पर बना रही थी। तो टोमेटो मैंने इसी वजह से ज़्यादा ऐड कर दिया, मतलब 2 टोमेटो ऐड कर दिए। तो मतलब सब्जियों की जो क्वांटिटी है वो बढ़ा दी मैंने, क्योंकि टोमेटो भी अच्छा होता है हेल्थ के लिए, मतलब उसमें विटामिन सी होता है तो आपकी स्किन भी ग्लो करने लगती है जितना आप टोमेटो खाते हो। तो यहाँ पर जो है मैंने अच्छे से टोमेटो गलने दिया है, मतलब नमक ऐड कर दिया था, अच्छे से टोमेटो गल गया था। उसके बाद मैंने पानी ऐड कर दिया है। पानी को अच्छे से उबाल आ जाए, मतलब उबाल आ जाने के बाद पानी को आपको उसमें ओट्स ऐड करना है। आपको थोड़ा सा पानी टेस्ट के मतलब उसके अकॉर्डिंग ऐड करना है, आपको जितना बनाना है। तो यहाँ पर मैं 3 स्पून ऐड कर दे रही हूँ ओट्स अपने, क्योंकि अद्विक भी खाएगा मेरे साथ इसी वजह से, नहीं तो 2 स्पून जो है वो सफिशिएंट है एक लोगों के लिए, मतलब एक 1 पर्सन के लिए जो 2 स्पून आपके लिए सफिशिएंट है। उसमें आपका पेट फुल हो जाएगा और आपको नीड नहीं रहेगी बाकी चीज़ों की, मतलब खाने की। तो यहाँ पर मैं मतलब अच्छे से पका लेना है आपको, और ज़्यादा ना कंसिस्टेंसी आपको गाढ़ी नहीं करनी है, मतलब थोड़ा सा आपको पतला ही रहने देना है। यहाँ पर जैसे मैंने रखा है, थोड़ी देर के बाद ना वो थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद, यहाँ पर अभी वो बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसी वजह से इतना पतला दिख रहा है। थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद ना वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है, तो ऑटोमेटिकली आपको वो ये गाढ़ा हो जाएगा। तो इसी वजह से आपको कंसिस्टेंसी ऐसी ही रखनी है। और ज़्यादा आपको गाढ़ा पसंद है तो आप थोड़ा सा गाढ़ा भी कर सकते हो, बट मुझे ना ज़्यादा गाढ़ा पसंद नहीं है। इसके बाद वो ठंडा हो जाने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। और ये ना क्या बोलते हैं तो ओट्स ना गरम-गरम ही अच्छे लगते हैं खाने में। अगर आप ओट्स खाते हो तो आपको पता ही होगा, अगर नहीं खाते हो तो आप ट्राई करिएगा तो, और टेस्टी भी लगता है, मुझे तो बहुत पसंद है। काफ़ी लोगों को ओट्स की जो टेस्ट है वो बिल्कुल पसंद नहीं है, बट मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं इस तरह से बनाती हूँ ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और पेट भी फुल हो जाता है काफ़ी अच्छा सा, मतलब मेरा पेट, मतलब मेरा डिनर जो है इससे हो जाता है। काफ़ी लोगों का इतने से नहीं होता है, बट मुझे ना आदत हो गई है अभी, मतलब। और अद्विक को भी बहुत अच्छा लगता है खाने में, अद्विक को भी पसंद है, तो इसी वजह से बच्चे भी खाते हैं और हेल्दी होता है मेनली। तो अगर आप ये बनाते हो तो बच्चों को भी अगर आप खिलाते हो तो ऐसा नहीं है कि बच्चों का वेट लॉस होगा करके, हेल्दी होता है। अब फाइबर ज़्यादा होता है इसमें, तो इसी वजह से आपका पेट जो है वो काफ़ी देर तक फुल रहता है इससे, मतलब आपको बाकी चीज़ों की नीड नहीं होती है। मतलब डिनर में अगर आप यही खाते हो तो आपको बाकी खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर रोटी वगैरह आप स्किप कर देते हो डेली डिनर में, अगर आप उसके बदले ओट्स खाते हो तो आपको उसकी नीड नहीं होगी, क्या बोलते हैं तो रोटी वगैरह की। तो आप इससे ही आपका पेट फुल हो जाएगा और काफ़ी देर तक आपका पेट फुल रहेगा। आप ब्रेकफास्ट में भी ये खा सकते हो और आप डिनर में भी ये खा सकते हो। अगर आपको वेट लॉस करना है तो आप एक बार मतलब वन मील आप इसका लो, मतलब ओट्स का। अगर आप इस तरह से ओट्स बनाते हो और एक टाइम लेते हो, मतलब ब्रेकफास्ट में या डिनर में या लंच में, कोई भी टाइम पे अगर आप ओट्स लेते हो तो आपका वेट लॉस पक्का होने वाला है।
मेरा डिनर तो हो गया है, वही डिनर था। और हाँ, जुकाम भी हो गया है मुझे, थोड़ा सा जुकाम भी लग रहा है। मतलब जो वर्कआउट कर रही थी, नीचे देख रही थी, नाक में से पानी बह रहा था, तो छोड़िए। और सिर दर्द भी हो रहा है जुकाम की वजह से। जैसे जैसे हम लोग इस तरह से सांस अगर लेते हैं ना जुकाम में, तो वो सिर में चला जाता है और सिर दर्द भी होने लगता है उसकी वजह से। तो चलिए फिर, I hope आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आपने नहीं किया है तो। और आप चाहो तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, उस पर मैं प्रोडक्ट के reviews, beauty related tips videos, haul videos, makeup videos इस तरह से डालती रहती हूँ। और आप में से कोई अगर मराठी मुझे देख रहा है तो मेरा एक मराठी ब्लॉग चैनल भी है, तो आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लस इंस्टा का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। तो चलिए फिर मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you all, bye. खाने के साथ साथ थोड़ी सी लिपस्टिक भी खा ली। तो चलिए फिर बाय बाय।